हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो हम आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने वीवोवी 30 Pro Android में आप अपने मुवञ़़ फोन के ना साइड वाले पावर बटन को दबाय भीना आप अपने फोन को स्विच ओफ कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो हम आपको डीटयेल करने लिए अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड में यह आपको नीचे की आपके more precaution और अप यहाँ और tsunami का पेज आता है अब दोस्तों। यहां पर मैं आपको ना थोड़ा से बात बतायाराता है, कि देखिए यह जो मैं आपको step by step यहां तक आने का process आपको बताया है आपको जो है ना starting में जब मैंने setting का page open किया था ना setting के page में आपको सबसे उपर यहां पर right side के top पे एक search icon का option दिखाई देता है मैं आपको बताये तो यह देखें इस तरीके का search icon इस पर आप टैप करके ना तो वहां पर आपको लिखना क्या है accessibility लिखना है और नीचे accessibility menu का option शो हो जाएगा और आपका यह option टैप करेंगे तो direct आप इस setting में आ जाएगे तो यह मैंने आपको कुछ detail में बताना था तो जोस्तों चलिए वीडियो का आगे बढ़ाते हैं देखें इसमें आपको नीचे accessibility menu shortcut के ठीक सामने जो button दे रखा है इस button को tap करके on करना है तो आपका यह page आता है इस page को ऊपर करना है तो आपको नीचे यह option दिया हुआ अलाओ का अलाओ पर tap करना है अब यहाँ पर आपको इसे नीचे got it का option tap करना है तो आपका यह button on हो जाएगा जैसे यह button आपका on होता है तो आपकी phone की screen पे एक accessibility menu का shortcut button आपका यह show हो जाता है यह button आपकी phone की screen पे सभी जगे पे दिखाई देगा अब देखे आपको करना है जो button है इस button को tap करना है तो आपका page open होता है इस page को आप left और right कर सकते हैं क्योंकि इसमें और भी option होते है तो यहाँ पर आपको यह power का option दिखाई दे रहा है इस power के option को आपको tap करना है तो अगर यह setting अच्छे लगी हो तो setting का आप अपने phone में जरूर यूज कर गए देखिए ठीक है